हेलो एवरीवन, इस वीडियो में हम क्लास थर्ड की maths worksheet नंबर 78 करेंगे। डेट है इसकी 24 सितंबर 2021 और इसका रिलेटेड लर्निंग आउटकम है constructs and use the multiplication facts. आज की worksheet का टॉपिक है रंगोली के रंग। तो चलिए शुरू करते हैं। उससे पहले प्लीज़ हमारे चैनल Mindboostingclasses को ज़रूर सब्सक्राइब कर दीजिए। रजनी का परिवार रंगों के पैकेटों को डिब्बों में पैक करने का काम करता है। त्योहार आने वाले हैं तो काम बढ़ गया है। तो यहाँ बता रखा है कि रजनी है और उसका है परिवार और उन वो सारे के सारे क्या काम करते हैं, डिब्बे बनाने का काम करते हैं और उन डिब्बों में रंगों के पैकेट भरते हैं, रखते हैं। तो त्योहार आने वाले हैं तो काम भी उनका बढ़ चुका है, इसलिए परिवार के सभी सदस्य रंगों को पैक करने में मदद कर रहे हैं। एक डिब्बे में रंगों के नौ छोटे पैकेट या छह बड़े पैकेट आ सकते हैं। अगर आप एक डिब्बे में छोटे पैकेट रखते हैं तो आप नौ रख सकते हैं और अगर आपको एक डिब्बे में बड़े पैकेट रखने हैं तो आप छह बड़े पैकेट रख सकते हैं। ठीक है। सब बच्चों ने भी मिलकर रंगों के डिब्बों को पैक किया और रजनी ने डिब्बों की संख्या का हिसाब रखा है। रजनी ने छोटे पैकेट के छह डिब्बे बनाए हैं। छह बार नौ छोटे पैकेट या सिक्स इंटू नाइन छोटे packet is equal to fifty four. तो देखो, छोटे पैकेट के छह डिब्बे तो छह बार नौ छोटे पैकेट, क्योंकि आपको पता है कि छोटे पैकेट अगर हम एक बॉक्स में छोटे पैकेट रख रहे हैं तो नौ रख पाएँगे। तो अब उसने छोटे पैकेट के ही बक्से बनाए हैं, कितने बनाए हैं, छः बनाए हैं। तो हम कह सकते हैं उसने छः बार नौ छोटे पैकेट रखे हैं। देखो नौ छोटे पैकेट इस डिब्बे में आ गए, उसके बाद दूसरी बार फिर से नौ छोटे पैकेट रखे, फिर तीसरे डिब्बे में फिर नौ छोटे पैकेट रखे, फिर चौथे डिब्बे में भी नौ छोटे पैकेट रखे। इस तरीके से उसने छः डिब्बों में छः बार नौ छोटे पैकेट रखे। और इसको निकालने के लिए कि उसने कुल छः डिब्बे में कितने छोटे पैकेट रखे होंगे, इसको निकालने के लिए हम छः और नौ का गुणा कर सकते हैं, जो कि हो जाता है फिफ्टी फोर। ठीक है, तो इस तरह उसने फिफ्टी फोर छोटे पैकेटों के डिब्बे तैयार किए, यानी उसने हर डिब्बे में नौ पैकेट रखे हैं छोटे वाले, तो छः डिब्बे में कुल उसने फिफ्टी फोर छोटे पैकेट रखे होंगे। ठीक है, तो अब यहाँ पर आपको क्या दे रखा है, यहाँ पर सारे बच्चे जो है मदद करवा रहे थे, रजनी, प्रिया, किशोर, जुगल और प्रीति, ये सारे बच्चों के नाम दे रखे हैं। छोटे पैकेटों के डिब्बे, जैसे रजनी छह डिब्बे बना रहा है, बना रही है छोटे पैकेटों के, और प्रिया आठ डिब्बे बना रही है छोटे पैकेटों के, किशोर पांच डिब्बे बना रहा है और जुगल नौ डिब्बे बना रहा है छोटे पैकेटों के, और प्रीति सात डिब्बे बना रही है छोटे पैकेटों के। तो अभी अब देखो छोटे पैकेटों की संख्या निकालनी है कि अगर उसने छह डिब्बे बनाए हैं तो देखो अगर यहाँ पर हम लोग समझते हैं एक डिब्बे में कितने आते हैं? नौ छोटे पैकेट आते हैं। तो अब उसने छह डिब्बे बनाए हैं रजनी ने, तो छह डिब्बों में कितने पैकेट आएंगे? इसके लिए हम नौ और छः का जो है गुणा कर देंगे, या हम ये कह दें कि छः और नौ का गुणा कर रहे हैं, ठीक है, छः और नौ का गुणा कर देंगे, ठीक है। ये पता करने के लिए कि अगर एक डिब्बे में नौ छोटे पैकेट आते हैं तो छः डिब्बों में कितने छोटे पैकेट आएंगे, तो तो हम नौ का गुणा करते जाएंगे, ठीक है। तो अभी उसने छः बनाए हैं डिब्बे, तो छः में नौ का गुणा किया तो फिफ्टी फोर उत्तर आ गया, तो फिफ्टी फोर छोटे पैकेट आएंगे। इसी प्रकार से प्रिया, प्रिया ने आठ छोटे डिब्बे बनाए हैं, छोटे पैकेटों के आठ डिब्बे बनाए हैं, तो अब हम आठ में नौ का गुणा करेंगे जो आ गया सेवेंटी टू, है ना। एट नाइन ज़ा कितने होते हैं, आपने टेबल्स याद किए हैं, सो देखो एट नाइन ज़ा हो जाते हैं सेवेंटी टू, ठीक है। उसके बाद आपका है किशोर, किशोर ने पांच जो है डिब्बे बनाए हैं, तो पाँच में आप नौ का गुणा करेंगे तो आपका उत्तर क्या आएगा, फाइव नाइन ज़ा फोर्टी फाइव, ठीक है। उसके बाद आती आता है जुगल, जुगल ने नौ डिब्बे बनाए हैं, तो नौ में नौ का गुणा करिए तो आपका आ जाएगा एटी वन। उसके बाद प्रीति, प्रीति ने सात डिब्बे बनाए हैं, सात में आप नौ का गुणा करेंगे तो आपका आएगा सिक्सटी थ्री। तो इससे हमें ये पता चला कि रजनी ने कुल छोटे पैकेट फिफ्टी फोर बनाए हैं, प्रिया ने सेवेंटी टू छोटे पैकेट बनाए हैं, किशोर ने फोर्टी फाइव, जुगल ने एटी वन और प्रीति ने सिक्सटी थ्री। इसी प्रकार से बड़े पैकेटों के डिब्बे, अब छोटे पैकेटों की बात यहाँ ख़त्म होती है, अब बड़े पैकेट पर आते हैं। बड़े पैकेट एक डिब्बे में छः आ सकते हैं, बड़े पैकेट एक डिब्बे में छः आ सकते हैं। तो अब मान लेते हैं, यहाँ बता रखा है कि रजनी ने सात बड़े, सात डिब्बे बना रखे हैं बड़े पैकेटों के। तो अब हम, अब देखिए इसमें भी वही हिसाब है कि अगर एक डिब्बे में, बड़े पैकेटों की बात हो रही है, ये ध्यान में रखिए, एक डिब्बे में छः बड़े पैकेट आते हैं तो बोला गया है कि कितने बनाए हैं रजनी ने, सात बनाए हैं, तो सात डिब्बों में कितने बड़े पैकेट आएंगे, तो इसके लिए हम छः में सात का गुणा करेंगे, ठीक है। छः में सात का गुणा करने पर आ, तो आपको टेबल आती है सिक्स सेवन ज़ा, आप कर लेंगे जो हो जाते हैं फोर्टी टू, ठीक है। तो फोर्टी टू यहाँ इसका आंसर आ गया। तो हम छः का गुणा करेंगे इधर, ठीक है, क्योंकि एक डिब्बे में छः ही तो बड़े पैकेट आते हैं, इसलिए यहाँ पर सब में छः का गुणा होगा। तो इसी प्रकार से प्रिया जो है चार डिब्बे बनाती है, चार डिब्बे इसी, अब देखो चार डिब्बे बना रही है वो, तो चार में छः का गुणा करो तो चौबीस, ठीक है। उसके बाद पांच डिब्बे कौन बना रहा है, किशोर पांच डिब्बे बना रहा है, तो यानी पाँच में छः का गुणा करो तो तीस उत्तर आएगा। उसके बाद जुगल, जुगल जो है छः बड़े डिब्बे बना रहा है बड़े पैकेटों के, तो छः में छः का गुणा करो तो थर्टी सिक्स आएगा। और अंत में थी प्रीति जो कि नौ डिब्बे बना रही है, तो नौ में छः का गुणा करेंगे तो फिफ्टी फोर उत्तर आ जाएगा हमारा, ठीक है ना। सो इस तरीके से टेबल आप लोग भर लेंगे। उसके बाद है हमारे प्रश्न। तो आपका प्रश्न नंबर एक है, सबसे ज़्यादा छोटे पैकेट किसने पैक किए?
तो सबसे ज़्यादा छोटे पैकेट देखिए, छोटे पैकेटों की संख्या ये रही आप लोगों की। तो रजनी ने 54, प्रिया ने 72, किशोर ने 45, जुगल ने 81 और प्रीति ने 63। तो किसने सबसे ज़्यादा किए हैं? सबसे बड़ी संख्या है 81। तो यानी जुगल ने सबसे ज़्यादा छोटे पैकेट जो है पैक किए हैं, तो जुगल ने, इसका उत्तर आ जाएगा जुगल ने। उसके बाद है दूसरा प्रश्न, सबसे कम बड़े पैकेट किसने पैक किए हैं? तो अब बड़े पैकेटों की संख्या ये रही। अब इसमें सबसे कम पूछा है तो 42, 24, 30, 36 और 54 सबसे कम, सबसे छोटी संख्या है यहाँ पर 24। तो सबसे कम पैकेट पैक किए हैं यहाँ पर प्रिया ने, ठीक है। सो इधर आ जाएगा प्रिया ने। सबसे कम किसने पैक किए? प्रिया ने। प्रश्न तीन है, प्रिया और प्रीति दोनों ने मिलकर कितने छोटे पैकेटों के डिब्बे पैक किए हैं? अब यहाँ पर डिब्बों की बात की जा रही है, तो ये तो छोटे पैकेटों की संख्या है, बड़े पैकेटों की संख्या है, डिब्बों की संख्या इधर लिखी हुई है। तो अब छोटे पैकेटों की डिब्बों की संख्या इधर लिखी हुई है, तो डिब्बे देखेंगे इस समय हम लोग, पैकेट नहीं देख रहे क्योंकि डिब्बे पूछा है। तो क्या है, प्रीति और प्रिया दोनों ने मिलकर कितने छोटे पैकेटों के डिब्बे पैक किए? तो ये रही प्रिया जिसने आठ पैक किए हैं, ये रही प्रीति जिसने सात पैक किए हैं। आठ, नौ, दस, ग्यारह, बारह, तेरह, चौदह और पंद्रह। सो यहाँ आएगा आपका फिफ्टीन यानी पंद्रह, ठीक है ना। सो एट और सेवन को अगर आप प्लस करेंगे तो अभी मैंने आपको बताया फिफ्टीन आपका आंसर जो है आ जाएगा। सो प्रिया प्रीति दोनों ने छोटे पैकेटों के डिब्बे कितने पैक किए हैं टोटल? किए हैं फिफ्टीन, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, रजनी और किशोर में से सबसे ज़्यादा बड़े पैकेटों के डिब्बे किसने पैक किए हैं? तो रजनी ने किए हैं सात और और कौन पूछा गया था? किशोर, और किशोर ने किए हैं पाँच, तो सात यानी रजनी का बड़ा है, रजनी ने ज़्यादा पैक किए हैं, तो रजनी ने, इसका उत्तर हो जाएगा। प्रश्न पाँच है, सबसे ज़्यादा डिब्बे बड़े और छोटे मिलाकर किसने पैक किए हैं? तो बड़े छोटे दोनों डिब्बे मिलाने हैं। तो देखो छः रजनी ने छोटे डिब्बे और बड़े डिब्बे सात, तो छः और सात कितने हो जाते हैं? Seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen, इसने थर्टीन किए हैं और प्रिया ने बारह किए हैं, आठ और चार बारह, ठीक है। उसके बाद किशोर ने पाँच पाँच दस किए हैं, ठीक है। उसके बाद जुगल ने पंद्रह किए हैं और प्रीति ने सोलह किए हैं, ठीक है, ओके। सो इस तरीके से किसने सबसे ज़्यादा किए हैं? प्रीति ने सबसे ज़्यादा किए हैं सोलह, ठीक है। तो इस तरीके से आपका उत्तर जो है आ जाएगा प्रीति ने, ठीक है। तो इस तरीके से आपके क्वेश्चंस कंप्लीट हो गए हैं, worksheet कंप्लीट हो गई है। आशा करती हूँ आपको समझ आई होगी। So please like our video and subscribe our channel. Thank you.